नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9 और स्वागत है आपका आपके पसंदीदा साप्ताहिक कार्यक्रम Economicom में। अर्थात की नई किस्त के साथ मेरे साथ स्टूडियो में Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। अंशुमान जी से चर्चा शुरू करें उससे पहले आपको चारों पड़ाव बता दें इस शो के। शुरुआत अर्थात से, फिर आपके सवाल जवाब, बात फिर इनकम की और चलते चलते एक किताब या वेब सीरीज जिसके बारे में अंशुमान जी आपको बताएँगे जो आप पढ़ सकते हैं। इस बार तो छुट्टियाँ ही छुट्टियाँ हैं, अभी तीन दिन का लॉन्ग वीकेंड है, उसके बाद गुड फ्राइडे, सैटरडे, संडे फिर तीन दिन का छुट्टी है, तो लंबी छुट्टियाँ भी इस बार पड़ रही हैं, तो कोई किताब या वेब सीरीज आप बिल्कुल जानें समझें। शुरुआत हम करते हैं अर्थात से। अर्थात का विषय इस समय जो है बड़ा रिलेवेंट है, चर्चाएँ इस समय गर्म हैं शेयर बाजार में मिड कैप और स्मॉल कैप को लेकर। सरकार, आरबीआई, SEBI सबके कहीं ना कहीं चिंताओं में शेयर बाजार दिख रहा है। SEBI ने अभी Mutual Fund से यह कहा कि आप स्ट्रेस टेस्ट कीजिए। स्ट्रेस टेस्ट का मतलब यह है कि भाई आप ये देखिए कि सब कुछ ठीक है नहीं है, क्या स्ट्रेस टेस्ट होता है, क्या इसमें किया गया, क्या इससे पता चला, क्या डर है, ये सब कुछ आज आपको इस Economicom में पता चल जाएगा। स्ट्रेस टेस्ट अगर आपने बस सुना है तो इतना बहुत है, क्यों हुआ, क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या पता चला, कब पता चलेगा, क्यों पता चलेगा, ये सब कुछ अब आपको आज का ये अर्थात बता देगा। लेकिन शुरुआत अंशुमान जी कर रहे हैं इन हालातों पर आज अमेरिका को। वो ये कह रहे हैं कि और चीज़ों में तो आप भले भाई तुलना चीन से करिए या दूसरी इकॉनमी से करिए, लेकिन जब बात शेयर बाजार की आती है तो ज़्यादातर उदाहरण कहाँ के दिए जाते हैं? अमेरिका के। कहा यह जाता है कि अमेरिका का पेंशन उद्योग, अमेरिका का Mutual Fund उद्योग, अमेरिका का शेयर बाजार, और उसी से हम अपनी तुलना करते हैं शेयर बाजार हम कहाँ पहुँचे, तो हमारे सामने जो पैमाना होता है वो अमेरिका का बाजार होता है। तो जब उथल-पुथल है, जब चिंताएँ हैं, तब भी हम बात कर रहे हैं अमेरिका की। अमेरिका को क्यों बिसूर रहे हैं इस समय अंशुमान जी, ये समझते हैं। सर, आपको अमेरिका की याद इस समय क्यों आ रही है?
Economicom में आपका स्वागत है। अगर आप Mutual Fund के निवेशक हैं, देश में हैं ही साढ़े तीन करोड़ लोग तो Mutual Fund को निवेश कर ही रहे हैं और बहुत सारे लोग हमारे कार्यक्रम में ऐसे हैं जो Mutual Fund में निवेशक हैं, जो सुनते हैं या Mutual Fund में निवेश करने की सोच रहे हैं, और इससे ज़्यादा कहीं लोग Mutual Fund में निवेश करने की सोच रहे होंगे, तैयारी कर रहे होंगे, जानने की कोशिश कर रहे होंगे निवेश के लिए, क्योंकि Mutual Fund में अच्छा रिटर्न भी मिला है। एसआईपी का नाम घूम घाम कर तो सबके कानों तक पहुँच ही गया है, सबको पता है एसआईपी नाम की कोई चीज़ होती है जिसके जरिए आप पैसा लगाकर, अपनी बचत लगाकर बेहतर रिटर्न पा सकते हैं। तो फिर आपने, अगर आप इन खबरों से, से कहीं दूर दराज से भी परिचित हैं, तो आपके दिमाग, आपके पास ये सूचना ज़रूर पहुँची होगी प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से कि Mutual Fund उद्योग के भीतर कुछ हो रहा है, कुछ बड़ा हो रहा है, कुछ बड़ा पक रहा है।
है। आ, उनसे निकले सवाल जो हमारे पास आते हैं या जो लोग हमें बता रहे हैं या जो हमसे जानकारी लेते हैं, उनके सवाल बड़े भोले हैं, बड़े नुस। क्या म्यूचुअल फंड खतरे में है? अगर डूब गया तो पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा? SEBI आखिर क्या जांचने की कोशिश कर रही? SEBI ने क्यों म्यूचुअल फंड से कहा कि वो किसी पैथोलॉजी की तरह अपने खून के जांच की रिपोर्ट दें, हर महीने दिखाएं आकर, जैसे कि कोई व्यक्ति अपने को स्वस्थ प्रमाणित करने के लिए किसी पैथोलॉजी में जाता है और अपने जांच की रिपोर्ट ले जाके डॉक्टर को दिखाया जाता है, तो आप यहाँ SEBI को म्यूचुअल फंड उद्योग का डॉक्टर समझें जो हर महीने की एक रिपोर्ट मांगकर उनसे पूछेगा कि आपकी सेहत की, की सेहत की स्थिति क्या है। क्या है म्यूचुअल फंड की सेहत में क्यों इतना डर है, क्यों इतना खौफ है नियामक को कि उसने ये कहा कि आप जोखिम की गणना बताइए, आप रिस्कोमीटर लेकर आइए और फिर ये भी करिए कि हर महीने मुझे बताइए कि आप स्वस्थ सेहतमंद हैं क्यों कि नहीं है। क्योंकि उद्योग में आप जैसे हमारे जैसे निवेशकों का बड़ा पैसा लगा हुआ है और कुछ फंड मैनेजर्स के हाथ में उस फंड को निवेश करने की ताकत है। उनके फैसले से हम सब बंधे हैं, हमारी सबकी बचतें उन पर निर्भर हैं और नियामक इसे हल्के में नहीं ले सकते। क्यों ऐसा हुआ, ये खौफ कहाँ से आया, ये डर क्या है? ऐसे हजारों सवाल आपके दिमाग में घूम रहे होंगे अगर आप स्ट्रेस टेस्ट की तकनीक या गणित इसको नहीं समझ पाते। और इसलिए आज का Economicom इन्हीं डरों पर, इन्हीं सवालों पर और आपकी समझ के लिए है, क्योंकि ये काम बार बार होगा, स्ट्रेस टेस्ट बार बार होंगे, उनकी रिपोर्ट्स बार बार आएंगी। किस्सा अमेरिका का इसलिए क्योंकि हम आ, हम काफ़ी काफ़ी हद तक भारत के वित्तीय बाजार में बहुत सारी चीज़ों का एक देजावू देखते हैं जो अमेरिका में हो चुका है और वैसी स्थिति हमें दिखाई देती, लगभग वैसा ही प्रकटन दिखाई देता है। आ, जिम क्रैमर को आप जानते होंगे, नाम भी सुना होगा, जो लोग शेयर बाजार स्टॉक मार्केट से से संबंध रखते हैं उन्होंने जिम क्रैमर के बारे में पढ़ा होगा, उनकी किताबें पढ़ी होंगी, अक्सर वो दिखते भी हैं, हैं, हैं काफ़ी काफ़ी रोचक वित्तीय विश्लेषक हैं। उन्होंने <clears throat> ये एक बात लिखी थी उन्नीस सौ छियानवे में, 1996 में। उन्होंने एक उनकी टिप्पणी आई थी, उस टिप्पणी में उन्होंने लिखा था, बहुत दिलचस्प टिप्पणी थी, थोड़ी सी ज़्यादा वाक्यों वाली, पर ध्यान से सुनिएगा, आपको इसमें भारत की झलक दिखाई देगी। उन्होंने कहा कि एक ऐसे देश की कल्पना कीजिए जहां कुछ लोगों का एक नेटवर्क रोज ये तय करता है कि देश के लोगों की बचत दैनिक आधार पर कहां किस तरह इस्तेमाल होगी। जिम क्रैमर ने कहा कि एक ऐसे देश की कल्पना करिए जहां कुछ लोग हैं, मुट्ठी भर लोग हैं, जो ये तय करते हैं कि देश के लोगों की, लाखों करोड़ों लोगों की बचत कहां कैसे लगाई जाएगी। ये एरे गहरे लोग नहीं हैं, ये पॉन्जी ट्रेडर्स नहीं हैं, ये समझदार लोग हैं और ठीक ठाक संख्या है। इनके साथ आ, सरकार और रेगुलेटर्स भी खड़े हुए हैं, उन्होंने ऐसा करने का अधिकार इनको दिया है, ये करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि इन्हें ये भविष्य को पढ़ सकते हैं, ये नजूमी है, इन्हें पता है कि भविष्य में क्या होने वाला है, इन्हें जानकारी है कि वो पैसा लगाकर भविष्य में आपका नुकसान नहीं होगा, आपको फायदा होगा। इनसे उम्मीद की जाती है कि बहुत तर्कसंगत, रैशनल, ठोस फैसले लेंगे जिससे लोगों का नुकसान नहीं होगा। और ऐसा करने के लिए इन्हें लाइसेंस मिले हैं, यानी सरकार इन्हें ऐसा करने की छूट देती है और ये आपसे पैसा जुटा सकते हैं और उसके बाद अपने विवेक के आधार पर भविष्य पढ़ते हुए इस पैसे का निवेश कर सकते हैं।
कई बार ऐसा होता है जब इनके फैसलों से आपकी बचत का सही इस्तेमाल नहीं होता, यानी आपकी बचत से नुकसान होता है और ये गलत फैसला लेते हैं, तो इनसे ज़्यादा आक्रामक ढंग से बचत करने वाले लोग इनके जगह ला दिए जाते हैं। ये दिलचस्प बात है कि जैसे ही कोई ऐसा व्यक्ति इन पैसे को संभालने वाले लोगों में से गलती करता है तो उससे ज़्यादा एग्रेसिव ढंग से निवेश करने वाला कोई आदमी सामने ला दिया जाता है। आ, क्रेमर ने लिखा कि अगर आपको इस बेहद आश्चर्यजनक अनोखे देश का आ, का आ, नाम जानना है तो ये 1990 के दशक का अमेरिका है। और ये जो चतुर सयाने लोग जो, जो जिनकी संख्या कुछ सौ में या कुछ हज़ार में है, ये म्यूचुअल फंड मैनेजर कहे जाते हैं, ये म्यूचुअल फंड के प्रबंधक कहे जाते हैं। ये बात उन्नीस सौ छियानवे के आसपास जिम क्रैमर ने लिखी थी, आ, बोली थी और उसकी काफ़ी चर्चा हुई थी। उस समय तक अमेरिका में म्यूचुअल फंड उद्योग खड़ा होने लगा था। भारत में जो हम आज स्थिति देख रहे हैं वो वहाँ वैसी स्थिति थी। 1990 से उन्नीस सौ छियानवे के, के बीच अमेरिका में म्यूचुअल फंड उद्योग का हिस्सा शेयर बाजार में सात फीसदी से बढ़कर पंद्रह फीसदी हो गया। यानी शेयर बाजार में जो कारोबार होता था, इक्विटी खरीदी जाती थी, उसमें 1990 में सात फीसदी पैसा म्यूचुअल फंड्स के जरिए आता था और वो पंद्रह फीसदी हो गया। उससे पहले तक अमेरिका के आम लोग, हमारे जैसे तमाम लोग जो छोटे बचत करने वाले लोग थे, वो बैंकों में अपनी या सेविंग स्कीम्स में अपनी बचत लगाते थे। उन्होंने धीमे धीमे वो पैसा निकाल कर स्टॉक मार्केट की तरफ लाना शुरू किया था। म्यूचुअल फंड उस पैसे को कलेक्ट कर रहे थे और बाजार में निवेश कर रहे थे, जैसा हमने 2016-17 से या उससे पहले से देखा, जिसका सबसे बड़ा दौर हमने 2019-20, 2018, 19-20 के बाद देखा। अब सुनते जाइए, अगर आप बाजार को करीब से देख रहे हैं तो आपको ऐसा लगेगा जैसे कि आप दो दृश्य एक साथ देख रहे हैं। ये वो दौर था जब बाजार में आईपीओ की बाढ़ आ गई। अमेरिका का किस्सा बता रहा हूं मैं आपको। आप बाजार में अमेरिका की बाढ़ आ गई, भारी सब्सक्रिप्शन होने लगे, रिकॉर्ड सब्सक्रिप्शन होने लगे, दोगुनी कीमत पर लिस्टिंग होने लगी बाजार में। और अगले दो साल के भीतर अमेरिका में म्यूचुअल फंड उद्योग की एसेट अंडर मैनेजमेंट, ये शब्द आप बार बार सुनेंगे आज की चर्चा में, यानी जहां उन्होंने निवेश कर रखा है उस उन संपत्तियों का, उस निवेश के का मूल्य कितना है, उस एसेट अंडर मैनेजमेंट का आकार अमेरिकी सरकार का जो फेडरल बजट था, केंद्रीय बजट था, उसका तीन गुना हो गया। उससे ज्यादा पैसा इन चतुर से आने लोग, जिनको जिम क्रैमर कहते थे, उनसे आने लोगों के पास आ गया, जिसे वो संभालने लगे और जिस पे वो निवेश करने लगे। <clears throat> मैगी महार की एक मशहूर किताब है, काफ़ी चर्चित किताब है, जिसे पढ़ना चाहिए लोगों को, Bull the history of boom and bust 1982 to 2004। ये अमेरिका में 1990 के दशक में जो मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स का बूम आया था और जो बाद में बस्ट हुआ था, इसमें फंड मैनेजर के, के उनसे क्या रिश्ते थे, इससे बड़े दिलचस्प किस, किस्सों से लबरेज है। इतने दिलचस्प किस्से, ऐसे ऐसे कैरेक्टर्स आपको इस किताब में मिलेंगे जिनसे आप ये समझ पाएंगे कि जो मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक का बूम अमेरिका में उस दौरान आया था, उसमें म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर्स क्या कर रहे थे। मैगी महार ने कई सारी घटनाएं हैं, इतना घटना, इतना इतनी घटनाएं बताने का हमारे पास समय नहीं है। मैगी महार ने इसमें एक दिलचस्प किस्सा लिखा है। कोमांग नाम की एक कंपनी थी जो हार्ड डिस्क बनाती थी।
म्यूचुअल फंड निवेशकों के आने से पहले तक कोई भी वैल्यू इन्वेस्टर उसमें कोई वैल्यू नहीं देखता था, क्योंकि म्यूचुअल फंड से के आने से पहले जिन निवेशकों की पीढ़ी बाजार में काम कर रही थी वो वैल्यू पर निवेश करते थे। उनको लगता था अगर इस निवेश में वैल्यू है, इसमें ग्रोथ की संभावना है, इसमें अच्छे कारोबार की संभावना है, तभी इसमें निवेश किया जाए। लेकिन जब फंड मैनेजर आए तो उन्होंने मोमेंटम पर निवेश करना शुरू किया। उन्होंने इसे खूब चढ़ाया, खूब खरीदा और कोमांग रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गया। अब जब ये दीवानगी बढ़ी तो छोटे निवेशक म्यूचुअल फंडों के दीवाने हो गए। जैसे जैसे बाजार में तेजी आनी शुरू हुई उस दौरान दौरान जिसमें म्यूचुअल फंड्स की भूमिका काफ़ी बड़ी होने वाली थी, निवेशकों को अपने पैसे दो गुने, तीन गुने, ढाई गुने, डेढ़ गुने होने की संभावना बनती दिखाई दी। धीमे धीमे म्यूचुअल फंड्स के आने के साथ मोमेंटम इन्वेस्टिंग, हम इस पर आगे भी बात करेंगे, मोमेंटम इन्वेस्टिंग स्टॉक मार्केट का मंत्र हो गया, ना कि वैल्यू इन्वेस्टिंग। अब यही वो दौर था, अगर आप याद कर पा रहे हो तो अमेरिका में इंटरनेट का बबल आया था, डॉट कॉम बबल आया था। इसी दौर में अमेरिका में डॉट कॉम बबल शुरू हुआ था। इंटरनेट स्टॉक्स आए, आईपीओस की बाढ़ लगी, सबसे ज़्यादा आईपीओस दौरान आए, बड़े-बड़े आईपीओ आए, सफल हुए, खूब निवेश हुआ, क्योंकि स्टॉक्स बगैर किसी वजह के चढ़ रहे थे, निवेशकों को पता नहीं था। म्यूचुअल फंड निवेशक किसी भी ऊंचाई से स्टॉक को खरीद लेते थे और ईमान मानते थे कि इसके बाद वो सातवें आसमान पर पहुंच जाएगा। और इस पूरी फ्रेंजी में 1999 आया, इनसाइडर्स ने बिकवाली शुरू कर दी। 2008 में डॉट कॉम का बबल बस्ट हुआ और लोगों के करीब 5 ट्रिलियन डॉलर उसमें डूब गए। 90 के दशक से लेकर 2000 के डिकेड तक अमेरिका के बाजार में छोटे निवेशक, स्मॉल इन्वेस्टर, जिनके, जिनको हम भारत में कहते हैं कि बड़, भारत में भी बड़ी ताकत है, ठीक इसी तरह 90 से 2000 के बीच में छोटे निवेशक via mutual fund, mutual fund के जरिए बाजार में सबसे बड़े खिलाड़ी हो गए थे। और तब फंड मैनेजरों के लिए इन्वेस्टमेंट रिस्क से ज़्यादा बड़ा हो गया था उनका कैरियर रिस्क, कि अगर वो अच्छे रिटर्न लाकर नहीं देंगे तो उनका कैरियर खतरे में, में होगा।
हो जाएगा।
2024 का भारत लगभग उस दौर की के का आईना सा दिखता है, अगर अब आप ध्यान से बाजार को अपने करीब से देखें। और इसलिए SEBI ने जानबूझकर भारत में के स्टॉक मार्केट के तेजी के गुब्बारे में पिन चुभा दिया। आमतौर पर रेगुलेटर खुलकर कभी ये नहीं कहते कि बाजार में बुलबुला है, फ्रॉथ है। कभी रेगुलेटर का कहना है बड़ी बात होती, पर भारत के, आ, के रेगुलेटर ने न केवल वो गुब्बारा फोड़ दिया, बल्कि भारत के म्यूचुअल फंड से उनकी सेहत का हिसाब किताब भी मांग लिया कि कहा जाइए अस्पताल, अपने ब्लड की रिपोर्ट लाइए और हमें दिखाइए कि आप जो कर रहे हो उसके करने लायक हो भी कि नहीं, और मान लीजिए कल अगर मौसम बदलता है तो आप कहाँ खड़े होंगे।
बिल्कुल, भारत में भी अगर आप देखें तो mid cap small cap stock चढ़ रहे हैं, बढ़ रहे हैं, आईपीओ दनादन आ रहे हैं, छोटे आईपीओ डबल डबल कीमत पर लिस्ट हो रहे हैं, सब कुछ ऐसा ही लगभग हो रहा है। तो सर क्या यही भारत में भी हो सकता था ऐसा कुछ लग रहा था SEBI को, इसीलिए ये सब कुछ कोशिश की जा रही है कि भारत में ये सब कुछ ना हो।
शुभम, हम लोग अपने अनुभवों से जो फंड मैनेजर से बात करते हैं उन्हें SEBI की सब गतिविधियां बहुत बहुत अच्छी और समझ में नहीं आती हैं। अगर आप अपने व्यक्तिगत अनुभव से माने तो उनको लगता है कि SEBI उन्हें ज़्यादा परेशान करती है, ज़्यादा सवाल पूछ रही है। लेकिन जैसा आपने कहा कि अगर जिम क्रैमर की टिप्पणी में आप अमेरिका हटाकर भारत रख दें तो लगभग वैसी स्थिति दिखाई देगी जो स्थिति हमें अमेरिका में नब्बे के दशक में नब्बे से और छियानवे, सत्तानवे और दो हज़ार के बीच में दिखाई देगी। अगर आप इस संदर्भ में देखें तो SEBI की जो ताजी कवायद है उसका मर्म हम समझ सकते हैं कि अंदर हो क्या रहा है। आप समझिए कुछ आंकड़े। भारत के म्यूचुअल फंड उद्योग का के अंदर जो एसेट्स हैं, उनके कंट्रोल में एसेट्स हैं, जिनको एसेट अंडर मैनेजमेंट कहा जाता है, संयोग ही है कि उनका आकार भारत के बजट से ज़्यादा हो गया है। चौवन लाख करोड़ के आसपास का उनका आकार है। 2024-25 में भारत का बजट सैंतालीस लाख करोड़ का था, यानी केंद्र सरकार का जितना बजट है उससे ज़्यादा पैसा इन फंड मैनेजर्स के पास, इनके पास जो एसेट्स हैं, जिन फंड्स को ये मैनेज कर रहे हैं। अब आप आकार देखिए कि निवेश का आकार कितना बड़ा हो गया। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का आंकड़ा मैं चेक कर रहा था, सूचीबद्ध कंपनियों में जो लिस्टेड कंपनियों में म्यूचुअल फंड की हिस्सेदारी नौ परसेंट से ऊपर पहुंच गई, यानी अमेरिका में सात से पंद्रह थी तो हम बीच में खड़े हैं, नौ तक पहुंच गए हैं।
नौ तक पहुंच गए।
अब आ, यही वजह है कि यहां से उस स्ट्रेस टेस्ट की भूमिका बननी शुरू होती है इस स्थिति में, जबकि म्यूचुअल फंड का एसेट अंडर मैनेजमेंट फूल रहा था, फूल रहा है और म्यूचुअल फंड बड़े निवेशक बन रहे हैं, आईपीओ में भी पैसा लगा रहे हैं, रीट्स में भी पैसा लगा रहे हैं, कर्ज भी बांट रहे हैं कंपनियों कंपनियों को और स्टॉक्स भी खरीद रहे हैं। इसलिए SEBI को करना पड़ा जिसकी ज़रूरत थी। तो म्यूचुअल फंड की परीक्षा क्यों ली गई, क्या सवाल थे और क्यों छोटे और मझोले स्टॉक्स को ही इसमें में नापा गया या इनकी इनकी सेहत की परख क्यों की गई, आइए हम समझते हैं कुछ छोटे छोटे बिंदुओं में। चूंकि अब चूंकि अब टेस्ट हर महीने होगा इसलिए हमारे लिए ये इस पड़ताल का मर्म समझना जरूरी है।
जरूरी है बिल्कुल। पड़ताल निवेशकों के लिए ही की जा रही है एक तरीके से देखें तो, अगर आप SEBI को धन्यवाद दीजिए कि ऐसा किया जा रहा है। लेकिन अब इस पड़ताल में हुआ क्या सर, ये जो ब्लड टेस्ट रिपोर्ट आई, इस रिपोर्ट में क्या-क्या चीजें जानने की कोशिश की गई?
सबसे पहली बात, आप अगर म्यूचुअल फंड निवेशक हैं या बैंक में पैसा रखते हैं तो आपका सबसे बड़ा डर तो ये है ना कि अगर बैंक डूबा तो मेरे पैसे का क्या होगा, बैंक रन तो नहीं होगा। अगर म्यूचुअल फंड में मैंने पैसा लगाया तो डूब तो नहीं जाएगा। हम जब बिल्कुल सामान्य निवेशकों से बात करते हैं ना शुभम, हम लोग जाते हैं और बात करते हैं तो उनका पहला खौफ तो यही होता है तो बाजार ही भैया कल क्या होगा, स्टॉक मार्केट और म्यूचुअल फंड है। SEBI इस डर को महसूस कर रही थी। तो पहली चीज इस स्ट्रेस टेस्ट से नापी गई कि अगर अचानक किसी विकट परिस्थिति में निवेशक अपना सारा पैसा लेने दौड़ पड़े और फंड से कहें कि हमारा पैसा वापस करो, जिस भी जो भी तुम्हारे पास रखा हुआ है, तो क्या म्यूचुअल फंड पैसा दे पाएंगे? उनके पास हैसियत होगी पैसा देने के लिए? तो नापा क्या गया कि अलग अलग म्यूचुअल फंड्स को, देश में कई म्यूचुअल फंड हैं, करीब पचास के आसपास एएमसीज हैं, अलग अलग म्यूचुअल फंड जो स्मॉल कैप और मिड कैप के स्टॉक्स में निवेश कर रहे हैं, उन्हें अपना 25 और 50 फीसदी पोर्टफोलियो बेचने में कितना समय लगेगा, यानी उनका उनका जितना पोर्टफोलियो है उसका अगर आधा हिस्सा उन्हें बेचना पड़े तो उन्हें कितने समय में बाजार में बेच पाएंगे, और अगर उनको अपना एक चौथाई पोर्टफोलियो बेचना पड़े तो उन्हें बेचने में कितना समय लगेगा, ये नापा गया। क्योंकि इसी से पता चलता चल सकता था कि वो कितनी जल्दी पैसा निवेशकों का वापस कर पाएंगे।
हिसाब में यह भी बताना था, तकनीकी बात है पर बेहद दिलचस्प है और अगर आप म्यूचुअल फंड निवेशक हैं तो आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। हिसाब में यह भी पूछा गया था कि वो अपनी 20 फीसदी उस, उस होल्डिंग को निकाल कर हिसाब बताएं जिसे तत्काल बेचा नहीं जा सकता। आमतौर पर होता क्या है कि जब निवेशक पैसा निकालते हैं, सामान्य परिस्थिति में जब भी कभी पैसा, पैसे का रिटर्न शुरू होता है या म्यूचुअल फंड से पैसा निकाला जाता है तो फंड अपने सबसे कमजोर और सबसे कम ग्रोथ वाले स्टॉक्स पहले बेचते हैं और जिनको होल्ड किया जा सकता है लंबे समय तक, जिन पर अच्छे रिटर्न आ सकते हैं, उनको रोक कर रखते हैं। इसलिए स्ट्रेस का हिसाब लगाते हुए जो 20% का इलिक्विड पोर्टफोलियो था इसको अलग रखना था और ये रिकॉर्ड आपके सामने आया। इस रिकॉर्ड में आप देखिए ध्यान से, इस स्क्रीन पर रोक कर आपने भी तमाम म्यूचुअल फंड्स ले रखे होंगे। इसमें एक कॉलम में उनके उनका एसेट अंडर मैनेजमेंट दिखाया जा रहा है, दूसरा दिखाई दे रहा, दे रहा है कि प्रोरेटा आधार पर उनके लिक्विडेशन में 50% पोर्टफोलियो में कितने दिन लगेंगे और 25% पोर्टफोलियो में कितने दिन लगेंगे। इसमें सारे फंड्स का हिसाब है, शीट चार्ट आपको उपलब्ध है Money9 पे, हमने विस्तार से इस पर स्टोरीज भी की हैं, एनालिसिस भी की, जिन्हें आप देख सकते हैं। अब दूसरा सवाल, मिड कैप और स्मॉल कैप में ही क्यों, लार्ज कैप में क्यों नहीं, मल्टी एसेट फंड या बाकी जो फंड्स हैं उनमें क्यों नहीं, केवल मिड कैप और स्मॉल कैप पर ही क्यों? भारत में पहली बार ऐसा हुआ जब भारत के नियामक ने साफ-साफ एक कह दिया कि भाई मिड कैप और स्मॉल कैप में तेजी धुआं ही है और कुछ नहीं है, सिर्फ धुएं धुएं में तेजी हो रही है और ये, ये तेजी बाजार में निवेशकों के लिए घातक है। ऐसा क्यों कहा? तिरपन सप्ताह का आंकड़ा, पिछले तिरपन सप्ताह के आंकड़े हमारे सामने हैं जो हमें बताते हैं कि भारत का जो मुख्य सूचकांक है बीएसई वो 20% चढ़ा, स्मॉल कैप इंडेक्स पैंसठ फीसदी और मिड कैप इंडेक्स करीब करीब 59% चढ़ा। ये चार्ट आपके सामने जो हम दिखा रहे हैं। भारत के सामान्य जहां बड़े स्टॉक्स बैठे हुए हैं जिनमें ग्रोथ की सबसे ज्यादा संभावना है, मजबूत मैनेजमेंट है, अच्छा बिजनेस मॉडल है, उनको सूचित करने वाला जो सूचकांक है उसकी बढ़ोतरी और छोटे और मझोले स्टॉक्स के सूचकांक की बढ़ोतरी में दो गुने से ज्यादा का फर्क, कहीं भी किसी को भी शक होगा कि दाल में कुछ काला है। इसका लेकिन हुआ क्या, ठीक है आप सामान्य निवेशक हैं, सेकेंडरी मार्केट के निवेशक हैं, आप स्टॉक अपने जोखिम पर खरीद रहे हैं, वो बढ़ता है या डूबता है, आप स्मॉल कैप खरीदें, मिड कैप खरीदें, आपके रिस्क की बात है, आपका प्रोफाइल है। पर म्यूचुअल फंड जब ऐसा करने लगते हैं तो नियामक की की आम की त्योरी चढ़ती है और उसको लगता है कि यहाँ खतरा है। हुआ ये कि निवेशकों ने इस दौरान स्मॉल कैप मिड कैप की जो पिछले तिरपन हफ्तों की तेजी थी, लगभग आप मान के चलें डेढ़ साल की एक साल की तेजी थी, इसमें छोटे निवेशकों ने उन फंड स्कीम्स में पैसा झोंक दिया जो मिड कैप और स्मॉल कैप में पैसा लगाती हैं।
लगाते थे।
सबसे आधा, मैं आंकड़ा दिखाता हूं आपको, सबसे आधा पैसा उन स्कीमों में गया जो स्मॉल कैप मिड कैप में लगाती थी, क्योंकि वहां से अच्छे रिटर्न दिख रहे थे। एक सामान्य निवेशक शेयर बाजार को देखता था स्मॉल कैप मिड कैप सूचकांक में तेजी को और फिर एक म्यूचुअल फंड स्कीम ढूंढकर उसमें पैसा लगाता था।
स्मॉल कैप और मिड कैप फंड SEBI के नियमों के हिसाब से अपना पैंसठ परसेंट हिस्सा इसी कैटेगरी के स्टॉक्स में मिड और स्मॉल कैप में में लगाते हैं, जबकि 35 परसेंट हिस्सा उन्हें लार्ज कैप या जो ज़्यादा सुरक्षित मजबूत स्टॉक्स माने जाते हैं उनमें लगाना होता है। 2023 में स्मॉल कैप फंड में 432 अरब रुपए का निवेश आया, जो पिछले साल का दो गुना था। ये थी वो फ्रेंजी, ये वो था फ्रॉथ जिस फ्रॉथ की तरफ SEBI इशारा कर रहा था। मिड कैप फंड में करीब 248 अरब रुपए का निवेश आया। तो SEBI की बात तो जायज थी, हर हाल में SEBI चेयरमैन ने बिल्कुल सही कहा कि म्यूचुअल फंड्स के जरिए ही इन स्टॉक्स में झाग बनाया जा रहा था, यानी म्यूचुअल फंड कहीं ना कहीं इन स्टॉक्स में धुएं को और उस रैली को फ्यूल कर रहे थे, उसे ईंधन दे रहे थे जो तर्क पर, तथ्य पर, वैल्यूएशन पर टिकी हुई नहीं थी। अब यहां दूसरी चीज समझिए, बाजार की जो स्थापित समझ है शुभम, हम लोग इतने समय से करीब से मार्केट को देखते हैं, लोगों से बात करते हैं, उस स्थापित समझ में तो छोटे निवेशकों से कहा जाता है कि स्मॉल कैप मिड कैप से दूरी रहो भाई, लार्ज कैप में पैसा लगाओ, क्योंकि ये तो हाई बीटा स्टॉक्स हैं, ऊपर जाएंगे तो नीचे गिरेंगे, इससे खत, इस खतरे में मत पड़ो, बजाय कि अच्छे और चुनिंदा स्टॉक चुनो।
बिल्कुल। हम्म।
यहां तो बिल्कुल उल्टा ही हो रहा था कि जिन स्टॉक्स को हमेशा से वर्जित माना जाता है छोटे निवेशकों के लिए, उन्हीं में उनकी बचत जाने लगी थी, और वो बचत जा ही नहीं रही थी, बल्कि उस बचत के जरिए बाजार में एक, एक रैली, एक ऐसी रैली तैयार हो रही थी जिसके प-, के जमीन नहीं, में, जिसके पास पैर नहीं थी, जिसके पास जमीन नहीं थी।
सर, कोई ऐसा आंकड़ा जो हम जिससे ये समझ सकें और बेहतर तरीके से कि स्मॉल कैप में या मिड कैप में जो निवेश होता है वो ज़्यादा जोखिमपूर्ण होता है?
हाँ, और ये बात तो इसलिए कि तभी म्यूचुअल फंड निवेशकों, म्यूचुअल फंड से स्ट्रेस टेस्ट की रिपोर्ट मांगी गई, समझना जरूरी है। पिछले 18 साल में स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक के आंकड़े में बताते हैं, हम आपके, आ, के, आ, स्क्रीन पर भी चार्ट दिखाएंगे। एक साल में सबसे तेज उतार चढ़ाव अगर आप देखें तो सबसे ज्यादा तेज उतार चढ़ाव स्मॉल कैप फंड्स में शॉर्ट टर्म में आता है, यानी एक, एक साल के भीतर इनमें लगाई गई पूंजी का 61% हिस्सा तक गायब हो सकता है, 61% तक आपकी पूंजी गायब हो सकती है स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक्स में। ये जो 2018 से 2023 का आंकड़ा है वैल्यू रिसर्च का हम दिखाते हैं। हालांकि अगर लंबी अवधि में आप पैसा लगाकर रखते हैं तो जोखिम थोड़ा सा रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है। पर यहाँ खेल ही दूसरा था, लोग तो स्टॉक मार्केट की तेजी को म्यूचुअल फंड बाजार की तेजी में रेप्लिकेट कर रहे थे, वो तो, वो तो जैसे स्टॉक ट्रेड कर रहे थे वैसे ही वो स्मॉल कैप और, अ, मिड कैप के म्यूचुअल फंड को ट्रेड कर रहे थे। अब इन स्टॉक्स में खतरे अपार हैं, सब लोग कहते हैं, सारे विशेषज्ञ निवेशक बताते हैं। इसीलिए इनमें फंड में निवे-, इनमें स्टॉक्स में निवेश करने वाले फंड्स के, के साथ भी उतने ही जोखिम और उतने ही खतरे हैं। जो आंकड़े बताते हैं उस हिसाब से ये बता, जो चार्ट हमें दिखता है उस हिसाब से एक साल में स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक सत्तावन परसेंट तक टूट सकते हैं, यानी आपकी फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट कीमत एक बार में स्वाहा हो सकती है। देखिए चार्ट आपके सामने है, 2009 और 2008 का आंकड़ा देखिए, 2008 में सत्तावन परसेंट का डाउन और 2009 में चौरानवे परसेंट का अप, ये एक ही ग्राफ आपके सामने, आ, दिखाई देता है। आ, दूसरी चीज ये कि बीते 23 साल में केवल 13% स्टॉक्स ऐसे हैं जो, जो स्मॉल कैप स्टॉक हैं जो मिड कैप या लार्ज कैप बने हुए हैं, केवल तेरह परसेंट। सत्तासी परसेंट स्टॉक्स माइक्रो कैप हो गए, पिटकर पीछे चले गए हैं। ये खतरा है क्योंकि इन कंपनियों में लंबी रेस का घोड़ा बनने की क्षमता सीमित होती है। इन कंपनियों में अंततः ये बाजार में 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 शुरुआती तेजी का फायदा उठाकर ऊपर जाती हैं और फिर इसके बाद ये माइक्रो कैप में नीचे सिमट जाती हैं। ये खतरे की बड़ी बात है। इसलिए SEBI ने Mutual Fund से ही पूछा कि आप बताइए तो कि आपने भोले भाले निवेशकों का पैसा लगा कहाँ रखा है, किसमें लगाया है, और अगर कोई संकट आता है तो कैसे पता चलेगा। याद कीजिए हमने 1990 में आपको बताया था कि 1990 में अमेरिका में ठीक ऐसा ही हुआ था। स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक का धुआं नशे की तरह निवेशकों के सर पर चढ़ गया था और उसके बाद बाजार में जो तेज गिरावट आई थी उसने बहुत सारे निवेशकों को तबाह ही कर दिया था।
अंशुमान जी ने बताया कि पाँच लाख करोड़ का नुकसान हुआ था जब डॉट कॉम बबल आया था। पाँच लाख तो फाइव ट्रिलियन डॉलर, पाँच लाख करोड़ डॉलर का नुकसान हुआ था, जिस इकोनॉमी के बनने का सपना हम अभी देख रहे हैं।
डॉलर।
तो अगर यहाँ ऐसा कुछ हुआ तो, तो आप समझिए कितनी बड़ी तबाही मच सकती है। फिर सर डर क्या है?
अब SEBI का सबसे बड़ा डर क्या है? SEBI का डर यह है कि बाजार में भगदड़ मची तो क्या होगा, निवेशक अचानक बाजार गिरे टूटे, बाजार में, में कोई खतरा आ जाए तो ये ये जो छोटे फंड्स में पैसा लगा या स्मॉल कैप और मिड कैप फंड्स में इसका पैसा निकलेगा कैसे? Mutual Fund निवेशकों को पैसा वापस कर पाएंगे क्या समय पर? और इसका सबसे कीमती पैमाना क्या है? इसका सबसे कीमती पैमाना है Mutual Fund का कैश टू एसेट रेशियो। हम आपसे इसलिए जरूर कह रहे हैं कि ध्यान से ये सारी चीज़ें आपके लिए सुनना जरूरी है क्योंकि आप Mutual Fund में पैसा लगा रहे हैं, निवेश कर रहे हैं, तो ये भले ही कितना भी तकनीकी कठिन हो पर आपकी गाढ़ी बचत लगी है। तो इन सारे रेशियोज को, इन सबको जानना और समझना आपकी सेहत के लिए ज़रूरी है ताकि आपको पता रहे। किसी Mutual Fund का कैश टू एसेट रेशियो ये बताता है कि किसी भी परिस्थिति में अचानक बिकवाली का दबाव आने पर वो कैसे पैसा वापस कर सकते हैं। इसी को लिक्विडिटी रेशियो भी कहते हैं Mutual Fund का। अब ये नकदी किसी Mutual Fund के लिए दोधारी तलवार होती है। एक तल, एक तो ये कि ये फंड उनके पास रखा है तो सुरक्षा है क्योंकि वो कभी भी जरूरत पड़े पैसा वापस कर सकते हैं, और दूसरी तरफ यह है कि उनकी खरीद की क्षमता का इशारा भी है कि उनके पास इतना फंड रखा है कभी भी बाजार में जाकर वो बड़े पैमाने पर खरीद कर सकते हैं और बाजार में किसी भी स्टॉक के प्राइस को मूव भी कर सकते हैं।
मूव कर सकते हैं।
तो ये एक किस्म का, का, का डबल <coughs> रिसोर्स है जो उनके पास होता है। भारत में Mutual Fund तीन से पाँच फीसदी का कैश टू एसेट रेशियो या लिक्विडिटी रेशियो रखते हैं। अब खतरा कहां से शुरू हुआ? SEBI ने ये पकड़ा कहां से, उससे हम उस बिंदु पर आपको लेकर आते हैं जहां से ये समस्या का की जड़ दिखी और जहां से ये गंध आई कि कुछ गड़बड़ है। पिछले साल फरवरी में शुभम फंड्स का ये रेशियो छह परसेंट से ऊपर पहुंच गया था, यानी फंड्स के पास जितना पैसा था उसका लगभग छह फीसदी हिस्सा नकदी के तौर पर उनके पास सुरक्षित था, वो निवेश नहीं कर रहे थे थे आ, ये जबकि औसतन तीन से पाँच फीसदी का रेशियो उनके पास रहता है, है आ, पिछले साल अक्टूबर में, देखिए फरवरी में छह फीसदी था, अक्टूबर में कैश टू एसेट रेशियो घटकर पांच परसेंट से नीचे चला गया और यहीं से SEBI को यह पता चला।
हम्म। नीचे चला गया,
इसी पीरियड के दौरान, यही जो फरवरी पिछले साल फरवरी 2023 के बीच का था, ये डेटा देखिए आप, मई 2021 से 2023 का, इसी बीच में स्मॉल कैप और मिड कैप शेयरों में धुआंधार तेजी आई। इसी दौरान स्मॉल कैप और मिड कैप शेयरों में वो फ्रॉथ बना जिस फ्रॉथ का जिक्र SEBI चेयरमैन ने अपने भाषण में किया था और यहीं से इस बात की संभावना, ये जरूरत पता चली कि शायद म्यूचुअल फंड बाजार में इस बुलबुले को मदद कर रहे हैं और पैसा ले जाकर निवेशकों का वहां उसमें डाल रहे हैं। अब इसके बाद तस्वीर साफ थी, म्यूचुअल फंड जो सबसे लंबे समय में निवेश के व्हीकल हैं, वाहन हैं, लंबे समय में आप निवेश करेंगे, लंबे समय में आप फायदा उठाएंगे, इसके लिए निवेश किया जाता है। वो तो भारत के निवेशकों को सबसे खतरनाक शेयरों में निवेश करा रहे थे। वो दरअसल हमारा और आपका पैसा ले जाकर सबसे रिस्की इन्वेस्टमेंट में डाल रहे थे और हमें रिटर्न दे रहे, दे रहे थे। अच्छा, भारत के निवेशक स्टॉक और म्यूचुअल फंड में फर्क नहीं कर पाते आमतौर पर, इसीलिए भारत में म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग दो साल से कम है। भारत में 18 महीने में, 16 महीने में आदमी म्यूचुअल फंड से पैसा निकाल कर भाग जाता है। आ, वो वैसे ही वैसे ही म्यूचुअल फंड्स को, को हैंडल करता है या मानता है जैसे कि वो स्टॉक को ट्रेड करता है कि उसको क्विक बक्स चाहिए होते हैं। तो इसे म्यूचुअल फंड में कंपाउंडिंग का कोई फायदा नहीं मिलता क्योंकि वो तो कंपाउंडिंग का खेल है, लंबे समय तक जाओ पैसा रखेंगे तो बेहतर रिटर्न मिलेगा। अब दिसंबर आते आते, ये तो हमने आपको अक्टूबर का आंकड़ा दिखाया, दिसंबर तक आते आते ये स्पष्ट हो गया था कि स्मॉल कैप और मिड कैप फंड्स में जो तेजी है इसमें फंड निवेशकों की भारी पूंजी जा रही है, फंड इन्वेस्टर्स काफ़ी पैसा डाल रहे हैं इस तेजी में, उसे खरीद रहे हैं। इसलिए SEBI ने दो काम किए, केवल स्ट्रेस टेस्ट नहीं लिया। पहले तो SEBI ने यह कहा कि स्मॉल कैप और मिड कैप फंड्स में निवेश के नियम सख्त किए जाएं, जो एमफी से कहा गया। इसका नतीजा यह हुआ कि कई सारे फंड्स ने स्मॉल कैप मिड कैप स्कीमों में लंपसम इन्वेस्टमेंट को रोक दिया एक मुश्त पैसा लगाने के लिए, क्योंकि इसमें सट्टेबाजी की व्यवस्था हो गई थी कि आपके पास 10 लाख 20 लाख 50 लाख रुपए मौजूद हैं तो आपने तत्काल जाकर small cap fund mid cap fund में लगा दिया और रैली का फायदा उठा लिया। और दूसरा हुआ स्ट्रेस टेस्ट, जिसके नतीजे आए। इसका नतीजा यह हुआ कि छोटे और मझोलों के बाजार का बबल फूट गया, उसमें तेज गिरावट आई।
फूट गया,
अब खतरा कितना बड़ा है और SEBI को शक है, इसलिए अब इसके नतीजे हर महीने आएंगे। हर महीने ये आंकड़ा आपके सामने आएगा, हम Money9 पर इस आंकड़े को लेकर आएंगे, आपको बताएंगे, समझाने की कोशिश करेंगे, पर फिर भी आप सतर्क रहिए और जानिए इसके बारे में अगर आपने म्यूचुअल फंड में निवेश कर रहा है। आप ये भी कह सकते हैं कि SEBI बाजार में किसी बड़े बड़े गिरावट की गंध भी देख रही है। SEBI को ऐसा लग रहा है कि बाजार में कोई बड़ा उथल-पुथल आ सकता है, उससे पहले निवेशकों को सुरक्षा के घेरे में ले लिया जाए, उन्हें खतरों से परिचित करा दिया जाए कि अगर बाजार में कुछ बड़ा उथल-पुथल होती है तो बड़ा मुश्किल होगी, फिर लोगों का ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस जोड़ने, आ, आ, बचाने की, आ, में मुश्किल होगी।
पराजित गया।
तो इसलिए बाजार में, आ, बाजार पर करीब से नजर रखिए अगर आप निवेशक हैं। अगले स्ट्रेस टेस्ट को गौर से जानिए, पढ़िए, हम उसके बारे में आपको बताएंगे, हम आपको बताते भी रहेंगे।
लेकिन समझदारी यही है कि आप अपने निवेश का 50 से 70 फीसदी हिस्सा लार्ज कैप में ही रखें, क्योंकि अगर टोकरी फूटे तो सारे अंडे एक साथ ना फूट जाएं।
एक साथ ना।
समझदारी तो इसी में है।
तो अब सर आप सीधे सीधे बताइए मैं करूं क्या? मैं से मतलब निवेशक करें क्या जिन्होंने मिड कैप स्मॉल कैप में पैसा लगा रखा है? निकाल लें, रुकें, करें क्या?
देखिए, हमें अपनी चर्चाओं से, फंड मैनेजर से चर्चाओं से पता चलता है कि भारत के फंड मैनेजर कभी नहीं चाहते कि उनकी सूझ पर कोई शक करे, उनकी समझदारी पर शक करे, क्योंकि उनका आंकड़े हैं, चार्ट है, डेटा है, एक्सेल शीट्स हैं, उसके आधार पर वो किसी भी कंपनी के सातवें आसमान पर पहुंच जाने की संभावनाएं साबित कर सकते हैं और आपको बता सकते हैं। लेकिन अतीत इतना भी अंधा भरोसा करने की छूट नहीं देता। आ, मैगी माहर की किताब जिसका मैंने जिक्र किया था, उस किताब में यह भी बात आ, कही गई है कि म्यूचुअल फंड्स के आने के बाद पूरे अमेरिका के स्टॉक मार्केट का की तस्वीर और चेहरा बदल गया था। दरअसल यहाँ ध्यान रखना जरूरी है आपके लिए, म्यूचुअल फंड ऐसा इसलिए कर पाते हैं कि वही फेमस बात, other people's money, fund manager का अपना पैसा नहीं है, वो पैसा हमारा आपका है। जब दूसरे लोगों का पैसा आपके सामने हो और उसे लगाना हो तो आप उससे दूसरी तरह से व्यवहार करते हैं, क्योंकि दूसरों का पैसा आप ला रहे हैं तो ये लाने का धंधा चमकता चला गया म्यूचुअल फंड के साथ। वैल्यू इन्वेस्टर आमतौर पर ठहर कर वैल्यूएशन देखते थे, mutual fund investor momentum players हो गए, इन्हें वैल्यू की जगह ग्रोथ दिखती थी। वैल्यू इन्वेस्टर स्टॉक को गिरने पर खरीदते थे, मोमेंटम वाले उन्हें आसमान में जाके पकड़ लेते थे और कहते थे कि इसको यहां से चढ़ाकर हम एक और आसमान के ऊपर ले जाएंगे। तो ये मोमेंटम और वैल्यू इन्वेस्टिंग का फर्क अमेरिकी स्टॉक मार्केट में म्यूचुअल फंड आने के बाद दिखाई दिया। ये मैगी माहर की किताब में दिखा हुआ, इसीलिए इंडेक्स फंड सबकी सिफारिशों में शामिल हो गए कि इंडेक्स फंड में पैसा लगाइए, मोमेंटम इन्वेस्टिंग का फायदा है, इंडेक्स बढ़ेगा तो आपको भी उसका फायदा होगा।
शामिल
तो ये जो मोमेंटम इन्वेस्टिंग है कि आ, SEBI को पता है कि म्यूचुअल फंड आने के बाद निवेशकों की दुनिया वैल्यू की जगह ग्रोथ तलाशने लगी है, उन्हें ग्रोथ चाहिए, क्योंकि जब भी आप अपने म्यूचुअल फंड की, की आ, का आंकड़ा देखते हैं तो आपको उसमें परसेंटेज में कितनी ग्रोथ दिखाई दी है, इसे देखकर आपको खुशी होती है। वैल्यूएशन की तरफ आप नहीं जाते हैं। लेकिन बाजार के तजुर्बे बताते हैं कि वैल्यू और ग्रोथ कभी अक्सर एक दूसरे का साथ नहीं भी देते हैं। जहां वैल्यू है वहां ग्रोथ नहीं हो सकती है, जहां ग्रोथ है वहां वैल्यू नहीं हो सकती, कम से कम स्मॉल कैप मिड कैप में तो हमें ये दिखाई देता है।
नहीं,
तो अगर फंड मैनेजर्स को तो ग्रोथ चाहिए कि उनकी नौकरी दांव पर होती है, अगर उनका फंड अच्छी तरह से परफॉर्म नहीं कर रहा है तो उनके लिए कैरियर का रिस्क सबसे बड़ा है, इन्वेस्टमेंट का रिस्क तो पीछे गया, उनका कैरियर का रिस्क सबसे बड़ा है और SEBI ने उसी को रोकने की कोशिश की। तो इसलिए आप सतर्क रहिए, जानकारी बढ़ाइए, अपने निवेश के बारे में Money9 के ऐप को डाउनलोड करिए, अपने मोबाइल में उसे सहेजिए, हमारे निवेश के विशेषज्ञों से सवाल पूछिए, कठिन से कठिन सवाल पूछिए, हमसे कठिन सवाल पूछिए, विशेषज्ञों से बात कीजिए, जानने की कोशिश करिए, क्योंकि आपकी पाई पाई कीमती है, आपकी बचत कीमती है जो बच, वो जा रही है। और खूब शक करिए, खूब शक करिए, अतार्किक तेजी पर सवाल उठाइए, सवाल आपका कैसा भी उसे ज़रूर पूछिए, सवाल पूछने से हिचकिए मत, ज़्यादा से ज़्यादा संदेह कीजिए, क्योंकि पर्दे के पीछे बहुत कुछ होता है जो आपको तब पता चलेगा जब आप सवाल पूछेंगे, तब हम आपको वो आंकड़े या बाकी जानकारियां देने की विशेषज्ञ बताएंगे।
सवाल पूछेंगे।
<clears throat> अर्थशास्त्रियों के परवाबा थे जॉन मेनार्ड केन्स, जिनको पढ़कर पूरी दुनिया अर्थशास्त्र सीखती है। और वो एक बात कहते थे, जो बात गांठ बांध लीजिए निवेश करने से पहले, वो एक कहते थे कि बाजार तब तक बेतुके रह सकते हैं जब तक आप बर्बाद ना हो जाएं। बाजार में बेतुकापन, पागलपन उस सीमा तक जा सकता है कि वो आपको बर्बाद कर दे। तो आपको बर्बाद नहीं होना है, बाजार से पैसे कमाना है। और इसलिए लगातार जागरूक रहिए, सतर्क रहिए, Money9 से जुड़े रहिए।
चलिए, तो ये था हमारा आज का अर्थात। अब बात करते हैं आपके सवाल जवाबों की। पहला सवाल सर संगीता सिंह का है, कह रही हैं कि किसानों को दी जाने वाली सभी सब्सिडी समाप्त करके किसानों के फसल के सही मूल्य दे दें।
ये सरकार का ट्रेड ऑफ है संगीता जी। सरकार को ये सोचना पड़ेगा कि उसे क्या करना चाहिए। दोनों के अलग अलग वैल्यूएशन है। सब्सिडी और फसल के मूल्य का, सब्सिडी से सरकार को कितना लाभ है, कितना नुकसान होता है और किसानों को कितना फायदा होता है, इस पर तमाम डेटा सर्च उपलब्ध है। क्योंकि बहुत सारी सब्सिडी तो परोक्ष सब्सिडी है, जैसे फर्टिलाइजर की सब्सिडी फर्टिलाइजर इंडस्ट्री को जाती है, बिजली की सब्सिडी बिजली कंपनियों को जाती है, और तो कृषि को मिलने वाली जो प्रमुख सब्सिडी है तो यही है, फर्टिलाइजर है, बिजली की है, बाकी है। तो अगर सरकार बेहतर समर्थन मूल्य की प्रणाली तय करे, सरकार अपने पास अच्छा स्टॉक बनाए जो हमने पिछली बार कहा था, और उसे निर्यात बाजार में बेचने की कोशिश करे, तो किसान को अगर अपने फसल की सही कीमत मिल जाए तो उसे सब्सिडी की उतनी ज़रूरत नहीं है। और फसल की सही कीमत तो वही है कि उसकी पूरी लागत सही हो और उसके बाद उसे बेहतर निर्णय मिल सके। पर यहाँ समस्या यह है कि कृषि के क्षेत्र में किसान से ज़्यादा बड़े स्टेक होल्डर्स हैं, फर्टिलाइजर कंपनियां बड़ी स्टेक होल्डर हैं, सब्सिडी बांटने का एक बड़ा तंत्र है जो बड़ा स्टेक होल्डर है, वो कभी भी इन व्यवस्थाओं पर आगे बढ़ने नहीं देता। पर सरकार दोनों ऑप्शंस का मूल्यांकन कर सकती है, ट्रांसपेरेंटली देश के लोगों से बात कर सकती है कि सब्सिडी जरूरी है या किसानों को समर्थन मूल्य या सही कीमत जरूरी है।
गगन का दूसरा सवाल है, अगर सरकार एमएसपी को कानूनी अधिकार बना देगी तो क्या खराब किस्म की सारी फसलें बाजार में नहीं भर जाएंगी?
सवाल थोड़ा दिलचस्प है, लेकिन अगर आप ध्यान दें कि सरकार भी अनाज खरीदते समय उसकी क्वालिटी के नियम तय करती है। सरकार के पास भी आप धान बेचने जाते हैं तो उसके नियम है कि कितने किस स्तर का धान दिया जाएगा, और बाजार की अपनी ताकत है, खराब चीज़ की, की कम कीमत मिलेगी और अच्छी चीज़ की, की, की सही कीमत मिलेगी। ये तो सामान्य वेजिटेबल के मार्केट में भी हमको दिखाई देता है। तो किस खराब फसल के अपने का को बाजार अपने तरह से रिजेक्ट करेगा और अच्छी प्रोडक्ट को अपने तरह से लेगा, ये बाजार का अपना सामान्य स्वभाव है। तो मुझे लगता है ये उतना बड़ा खतरा नहीं है जितना बड़ा बड़ा खतरा हमें लगता है।
आगे बढ़ते हैं सर, इनकम की बात में क्या है खास?
तो अब नए आईपीओ आना शुरू हो गए हैं। अब Money9 का शो वहाँ के आईपीओ काफ़ी पॉपुलर है, बहुत सारे लोग जुड़ते हैं, विशेषज्ञों से सवाल पूछते हैं। आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, लाइव इस शो को देखिए और विशेषज्ञों से सवाल पूछिए। आईपीओ का नया दौर फिर शुरू हो रहा है, वहाँ के आईपीओ में आपको विस्तार से बताते हैं। और आपको पता होगा कि SEBI ने यह कहा है कि आईपीओ में जोखिम की जानकारी अब वीडियो बनाकर निवेशकों को दी जानी चाहिए, और वो भी बहुत सारे भाषाओं में बहुभाषी वीडियोज़ बनाए जाएँ। ये बात तो हम वहाँ के आईपीओ में आपको लगातार बताते रहते हैं और बड़े बेबाकी के साथ विपुल जी और उनकी टीम आपको खुलकर बताती है कि स्टॉक इस आईपीओ में निवेश करने की ज़रूरत क्यों नहीं है या क्यों है और इसमें विशेषज्ञों की राय क्या है, आंकड़े क्या कहते हैं। वहाँ के आईपीओ पे से जुड़िए, हेलो Money9 से जुड़िए, Money9 के सुपर ऐप पर ये शो आपको लाइव मिलता है। आइए और अपने सवाल पूछिए और जानिए, और आईपीओ में निवेश करने से पहले सतर्क रहिए। SEBI की निगाहें आईपीओ बाजार पर बेहद गहरी हैं। SEBI ने कई सारे ऐसे फैसले लिए हैं जो आईपी बाजार, आईपीओ बाजार के मिजाज को बहुत पसंद नहीं आ रहे हैं।
चलिए सर, चलते चलते कोई किताब या वेब सीरीज और बता दीजिए।
इस बार हमने अपने कार्यक्रम में दो बार जिस किताब का जिक्र किया है, मैगी महार की किताब बुल रन की हिस्ट्री और बस्ट की हिस्ट्री, जिसके बारे में हमने विस्तार से बताया। इस किताब का की इमेज आपकी स्क्रीन पर है। चर्चित किताब है काफ़ी, और अगर आप शेयर बाजार में, में निवेश नहीं भी करते हैं तब भी जो किस्से हैं, हैं वो इस, आ, इस किताब के किस्से, जिस, आ, bull the history of boom and bust 1982 to 2004, इसे ज़रूर पढ़िए, अपने पास रखिए संदर्भ के लिए, को समझने की कोशिश में मदद मिलेगी कि बाजार चाहे वो अमेरिका का हो या, या भारत का, निवेशकों के व्यवहार, फंड मैनेजर्स के व्यवहार लगभग एक जैसे ही होते हैं।
तो ये था हमारा आज का Economicom. आपको होली की बहुत सारी शुभकामनाएं। कल आप लोग होली खेलिए। अगले हफ्ते आपसे फिर मिलेंगे नए Economicom के साथ, नए अर्थात के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।